जै स्री कृष्णा आए सुनते हैं आशार पोडिमा की ब्रत कता द्वापर युग में एक समय की बात है मायसोधा ने भगवान कृष्ण जी से कहा कि ये कृष्ण तुम सारे संसार के उत्पन करता पोशक हो आज तुम मुझे ऐसे ब्रत कहो जिससे इस्त्रियों को मृत्युलोक में विध्वा होने का भय नहीं रहे तथा यह ब्रत सभी मनुष्यों की मनो काम नाए पूर करने वाला हो यह सुनकर स्री कृष्ण ने कहा ये मा आपने मुझे से बहुत ही सुन्दर सवाल किया है मैं आपको विस्तार पुर्वक बताता हूँ शवभाग्य की प्राप्ति के लिए इस्त्रियों को 32 पुर्माश्यों का ब्रत करना चाहिए इस ब्रत करने से इस्त्रियों को शवभाग्य संपत्ति आदि की प्राप्ति होती है और संतान की रच्छा होती है यह ब्रत अचल सवभाग्य को देने वाला एवं भगवान सीव के प्रती मनुष्य मात्र की भक्ती को बढ़ाने वाला ब्रत है तब यसोदा जी कहती है ये क्रीष्ट सरुप्रथम इस ब्रत को मित्ल लोक में किसने किया था इसके विशय में बिस्तार पूरवग मुझे बताओ तब स्रीक रिष्ट भगवान कहते हैं कि इस भूमंडल पर एक अतियंत प्रसिध राजा चंद्रहास्य से पालित अनीक प्रकार के रत्नों से परिपूर कातिका नाम की एक सुन्दर नगरी थी वहाँ पर धनेश्वर नाम का एक द्रामहर निवास करता था उसकी इस्त्री अतिसुसीला रूपवती इस्त्री थी दोनों ही उस नगरी में बड़े प्रेम की साथ निवास करते थे घर में धन्धान्यादी की कोई कमी नहीं थी उनको एक बड़ा दुख था उनके यहां कोई संतान नहीं थी इस दुख से वे अतियंत दुखी रहा करते थे एक समय एक योगी नगरी में आया था वह योगी उस ब्रामहर के घर को छोड़ करके सभी के घर से भिच्छा लाकर भोजन किया करता था रूपवती से वह भिच्छा नहीं लेता था उस यूग में रूपवती से भिच्छा नह ले करके और अन्य दुसरे घर से भिच्छा ले करके भिच्छा के अनको गंगा के किनारे जा करके बड़े प्रेम से खा रहा था तब ही धनिस्वर ने योगी को ऐसा करते हुए देख लिया था अपनी भिच्छा के अनादर से दुखी हो करके धनिस्वर योगी से कहता है कि ये महात्मन आप सभी धरों से भिच्छा लेते हैं लेकिन मेरे घर की भिच्छा कभी नहीं लेते हो इसका क्या कारण है तब योगी ने कहा कि मैं निसंतान के घर की भी पतितों के अन के समान हो जाती है और जो पतितों का अन खाता है वह भी पतित यानि पापी हो जाता है चुकि तुमनी संतान हो तुम्हारे यहाँ कोई संतान नहीं है अतह पतितों हो जाने के भैसे तुम्हारे घर की भिच्छा नहीं लेता हो हनिस्व यह बाद सुन करके अपने अमने मन में बरा दुखी दुआ और हाथ जो करके योगी के परो परो पर गिर पड़ा तथा आतुर भाव से कहने लगा कि ये महाराज ऐसा है तो आप मुझे कोई पुत्र प्राप्ती का उपाए बताए बताएए आप सबस्त जानने वाले हैं आप मुझे पर अवश्य किपा करें ठंकी मेरे यहाँ कोई कोई नहीं है लेकिन उत्र यानि संतान दौब होने के कारण बहुत बहुत ही हो गया हूँ मेरे इस दुख का हरर कर लेजिए आप सामत्मान हैं तब तब योगी जी यह सिर्कत करने लगे लगे की हिब रामहर तुम चंदी देवी देवी की अरादना करो तब तब रामहर हर आकर अपनी पत्नी को पूरी बिली तांद कांद कर कर स्वेम बन में चला गया वहाँ पन उसने चंदी की उपासना की और उपास की किया चंदी ने सुलह में दिन उसको स्वख में दर्सन दिया और कहा ये धरिष्व जा तेरी यहां भुत्र होगा लेकिन उसकी सुलह में आयू में रित्तिव हो जाए जाएगी यदि तुम दोनों इस पुरूस 32 पुरूस का ब्रत स्रद्धा पुर्वग और विधी पुर्वग करोगे तो वह दिर आयू हो जाएगा जितने तुम्हारी सामर्थ हो उतने आते के बना कर सिवजी की जा करना लेकिन उर्मासी को 32 हो जाना चाहिए और प्रातं का इस असान के समीब एक आम का बिखाई देगा उसे तुम चड़ कर फल फल तोर कर शिख अपने घर ले जाना और अपनी इस्ट्री को सारा दितान बताना और इस नाज करने के बार वश्षषो करके और संकर्जी का थ्यान करके फल फल खा लेगी तब खगवान संकर्टी की पासी गर्व घर जाएगा जब ब्रातं का था तो उसने उस असान के पास एक आम का बिख देखा जिस पर बहुत सुन्दर आम का फल लगा हुआ था उस ब्रामभर ने आम की पीर पर चड़ कर खल को तोर दे का प्लयत ले किया और अशकल रहा तब उसने भगवान गरेश की बनना करने लगा इस्त्र का भगवान गरेश जी की प्रापना करने पर उनकी प्रिपासे धनेश्वर ने आम का प्खल तो लिया और अपनी इस्त्री को ला कर दिया धनेश्वर की इस्त्री कहें अंशा खल को खा लिया और वह गर्वर्वती हो गई देवी जी की असीम क्रिपा से एक उत्रकी राप्ती हुई थी उन्होंने उसका नाम देवी दास रखा बालग अपने पिता के खर में बढ़ने लगा हमानी की क्रिपा से वह बालग पर्दने में बहुती हो सियार था दुर्गा जी के आज्यान उसाज उसकी माता ने 32 मास के ग्रत ग्रत रखना शुरू कर दिया था जिससे बालग दिर्ध आयुवाला हो जाए 16 साल लगते ही देवी दास दास के पिता को बहुती चिंता हो गई थी कहीं उनके उनके पुत्रकी रित्यू इस साल नहीं हो जाए इसलिए उन्हों ने अपने मन में विचार किया कि यह दुर्भटना उनके सामने हो गई तो वे कैसे सहन कर पाएंगे उन्हों ने देवी दास के मामा कोड़वाया और तहां कि देवी दास एक वस के लिए कासी में जाकर विध्या का अध्या करें और उसको अध्या नहीं नहीं छोड़गा चाहिए इसलिए साथ-साथ में चले जाओ और एक वस के बाद इसको वाकस लवता के ले आना तब सारा प्रभण कर के उनके माता पिता पिता ने देवी दास को एक ठोरे परवैचा कर उसके मामा के साथ आथि धिया किन्तु एबाद उसके मामा या और किसी को पता नहीं थी धनेशन ने अपनी पत्नी के साथ माता भगवती के सामने मंगल कामना एवं दिर्ध आयू के लिए भगवती की अरादना पुर्मास्यों का ब्रत करना आरंब कर दिया इस प्रकार उन्होंने 22 मास्यों का ब्रत करना किया एक दिन मामा और खांजा रात रात आने के लिए एक गाओं में खहरे थे वहाँ पर एक ब्राम्हर के सुन्दर लड़र लड़की का विभाव होने वाला था जहां बरात रुकी थी वहाँ पर ही देवी दास और उनके मामा खहरे हुए थे इसके बार लड़की ने देवी दास से विभाव को अपना पती मान लेती है और उससे ही विभाव करने के लिए कहती है लेकिन देवी दास ने अपनी आयू के बारे में बताया फिर भी लड़की ने कहा कहा कि जो गती आप आप की होगी वही मेरी होगी ये स्वामी आप उठिये और बोजन कर लीजिए इसके बार देवी दास और उसकी पत्नी दोनों ने बोजन किया सुबह देवी दास ने अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी एक अउठी और माल दिया मेरा मरड और जीवन देखने के लिए एक एक बाता बना लो जब मेरा प्राड अंठ होगा तो ये फूल सुख जाएंगे फिर से खरे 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 जाएं तो जानने ना कि मैं जीवीत हूँ भगवान कर दिश्म कहते हैं कि ये माता देवी दास पिद्या अध्या अध्यान के लिए पासी चला गया कुछ समेब जाने जाने के बाद सर देवी दास के पास आता है और देवी दास के दसके रियतन करता है लेकिन रदराज पिद्वधाव से देवी दास के लाद नहीं पाया क्योंकि उसके माता ने पहले ही 22 पुर्म मासी के ब्रत पूरे करने लिए थे इसके बाद काल स्वयम वहां आया और उसके सजीर से उसके प्रारों को निकालने का रियतने करने लगा जिससे वह मुचित होकर पिखवी पर बड़ा भगवान की पासे माता पारवधी के साथ संकर्जी वहां पर गए माता पारवधी ने संकर्जी से कहा कहा कि इसकी माता ने पहले 22 मासी का ब्रता भ्याह दिया है और आप उसके प्रार गार दान दे इस प्रकार सिरुजी उसको प्रार गार देते हैं और काल को भी इच्छी हटना पड़ा देवी दा वस्त होकर पुनह वैठ वैठ गया उधर उसकी इस्त्री उसके काल की प्रतिया करती थी जब उसने देखा कि पुस्प बाटका में पुस्प और परते नहीं रहे तो उसको अतियंत आश्यर्य हुआ लेकिन जब बाटका हरी परी हो गई तो वह जान गई कि उसके पती को कुछ नहीं हुआ है यह देख करके वह बहुत बहुत सुसंद मन से अपने पिता से कहने लगी कि पिता जी मेरे पती जीवीत है आप उनको गो सोलहवा सार भीत जाने पर देवी दास अपने मामा के साथ कासी से वापस चल जिया उधर उनके ससुर घर से उनको खोजने के लिए जाने वाले ही थे लेकिन वे मामा भांजे वहां पभुछ गए ससुर उनके अपने घर में ले गया और नगर निवासी वहां पर एकत्रित हो गए और उन्हों ने निश्चय किया कि इस कन्या का विबा इसी बालत के साथ हुआ था कन्या ने भी लड़के को पहचान लिया था कुछ दिन बाद देवी दास अपनी पत्नी और मामा के साथ बहुत से उपहार लेकर अपने नगर की ओर चल दिया जब वह गाउं के निकट आ गया तो वहां के लोगों ने उसे देखकर उनके माता पिता को पहले ही खबर दे दी तुम्हारा पुत्र देवी दास अपनी पत्नी और मामा के साथ आ रहा है ऐसा सुनकर उनके माता पिता बहुत ही खुश हुए पुत्र और पुत्र बधूप की आने की खुशी में धनेश्वन ने बहुत बड़ा उत्सव मनाया तब भगवान स्री कृष्ण जी कहते हैं कि धनेश्वर 32 पूर मासी के प्रभाव से पुत्रवान हुआ जो व्यक्ति या इस्त्री इस रद को करते हैं जन्म जन्मांतर के पापों से छुचकारा प्राप्त कर लेते हैं